हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं प्रात्मिक स्वास सेवा केंद्र भवन बनकर तयार हो चुका है जिसका लोकारपन आज रफिवार को वन एवं पर्यावरन मंत्री सुकराम विशोई के मुख्य अतित्यप पूर्व उप्मुख्य सचेतक रतन दिवासी की अध्यक्षिता एवं सांसत देवजी एम पटेल वि पूर्व मंत्री अजुन सिंग देवडा प्रदेश कॉंग्रेस के पूर्व महासचिफ पुक्राच पाराशर रानीवाणा प्रधान रागवेंद्र सिंग देवडा वह बढ़दाव उपसर पंच इकश वाकु सिंग देवडा के विशिष्ट अतित्यप में किया जाएगा समारों में भामशा परिवार सहित कई समात से भी उद्योगपती एवं शेत्रवासी भाग लेंगे लोकारपन को लेकर समस्त दयारियां पूर्ण कर दी गई है अचलानी परिवार ने अस्पताल निर्माण में एक करोड खर्च कर चिकित्साले से जुड़ी सभी आवश्यक सुविधाय मुआया कराई सभी सुविधाय होंगी उपलब नव निर्मित अस्पताल भवन में अब ग्रामिनों को सभी आवश्यक सुविधाय उपलब्ध होंगी इसके लिए महिला वाट शीशो वाट ऑपरेशन थेटर चिकित्सा कक्ष आधी तयार करवाए गए अस्पत रहा था लेकिन अब भवन निर्मान होने से सभी को चिकित्साले संबंदित सुविधाय उपलब्ध होंगी 25 से अधिक गाओं के लोगों को होगा फायदा इस प्रात्मेक स्वास्त केंद्र भवन के निर्मान से 25 से अधिक गाओं के लोगों को फायदा होगा पहले प्रात् लेकिन अब सभी इस चिकित साले में सुविधाय उपलब दोंगी भामाशा मुकेश अचलानी का किया सम्मान अस्पिताल के लिए भवन निर्मान करवाने पर भामाशा मुकेश कुमार बावुला अचलानी का गुरुवार को ग्रामिनों ने साफा तता माला पहना कर सम्मान किया पामाशान ने बताया कि 21 मार्च को अस्पिताल का उगाटन किया जाएगा जिसके बाद सभी रोगी अस्पिताल वोवन में इलाज करवा सकेंगे इस तोरान अनेक ग्रामेंट उपस्थित रहे जागरुक टिवे के लिए रानीवाणा से मदन माहिश्वरी के रिपोर्ट